हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका अपना राजीव और स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल Explore With Dutts में। तो जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने लास्ट video जो डाला था insta360 x3, जो कि हमने नया कैमरा लिया है, उस पर डाला था। उसके बाद बहुत से कमेंट आए और लोगों ने मुझसे पूछा कि कौन सा जो vlogging camera है हमारा बेस्ट best travel camera है। तो आज हम बात करेंगे कि मैं कौन सा कैमरा इन 2022 जो चल रहा है उसमें यूज़ कर रहा हूँ फॉर travel व्लॉगिंग, और क्या फीचर्स हैं और क्यों मैं उसे अभी भी 2022 में बेस्ट कैमरा मानता हूँ travel व्लॉगिंग के लिए। तो चलो बात करते हैं उस कैमरे पर। तो दोस्तों, ट्रैवलिंग video के लिए मैं यूज़ करता हूँ dji Action 2, uh, Insta360 जो कि न्यू एडिशन है। और पर मेरा जो बेस्ट कैमरा है वो है ट्रैवलिंग के लिए Sony ZV-1। इसे ZV-1 भी बोलते हैं। ये सोनी का छोटा सा कॉम्पैक्ट कैमरा है और इसमें मैं बात करूंगा कि वो कौन से 5 रीजंस हैं कि मेरे लिए ये travel करने के लिए best vlogging camera है। जी हाँ, ये है मेरा best travel vlogging camera और इसके मैं आपको 5 रीजंस बताऊंगा इस video में। तो मैं आपको क्लोज़अप करके भी दिखा देता हूँ कैसा है ये। ये देखिए, और इसकी फ्लिप स्क्रीन है। जैसे ही आप स्क्रीन को टर्न ऑन करेंगे कैमरा अपने आप ऑन हो जाता है। ये देखिए, तो सबसे पहला कारण है ये मेरा best vlogging camera है इन 2022 में इसका साइज़। ये बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज़ है। ये देखिए मेरे हाथों में कितना छोटा सा लग रहा है। और ये है मेरा सैमसंग S22 ultra. अगर मैं इसके मुकाबले में रखूं तो ये देखिए, ये इससे भी छोटा कैमरा है। तो आप इसको आसानी से अपनी पॉकेट में डाल सकते हैं। वेरी इजी टू कैरी, आप इसे ईज़िली कैरी कर सकते हैं। आप कहीं भी जा रहे हैं, आप ट्रैकिंग पे जा रहे हैं, आप माउंटेन पे जा रहे हैं, तो ये बहुत ही इजी है कैरी करने के लिए। और आपको बता दूं कि इसका वेट है only 295 grams including battery and memory card. So very light weight.
तो दोस्तों ये है इसके साथ ट्राइपॉड जो कि सोनी का ही है। आ, इस पे मैंने जॉबी गरिल्ला का जो है वो ऊपर बॉल हेड लगा रखा है इजीली टर्न अप के लिए, और ये ट्राइपॉड भी है और ये सेल्फी स्टिक भी है, तो मैं इसे यूज़ करता हूँ। तो इसके साथ भी ये कोई ज़्यादा हैवी नहीं होता, तो ऐसे इसको लगा कर ऐसे यूज़ करता हूँ। इसके साथ भी ये कोई हैवी नहीं है because this is about two three hundred grams as well. So so ये बोथ मेरे like best companions for travel vlogging है। दूसरा और मेन रीज़न है ये मेरे लिए बेस्ट ट्रैवलिंग कैमरा है इसकी video quality. जो video quality आपके इसके 1 इंच sensor से मिलेगी वो आपको ना तो कोई एक्शन कैम देगा, ना ही गोप्रो देगा, ना ही इंस्टा 360 देगा, ना ही आपका फ़ोन देगा, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी video quality प्रोड्यूस करता है। और इसकी video आप जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये नियरली DSLR से आप इसकी video quality मैच कर सकते हैं। आपको very hard to find if you looking the same video on your phone और एनी स्मॉल स्क्रीन। आपके पास अगर अच्छा मॉनिटर है तभी आप आ, किसी अच्छे कैमरे जैसे DSLR या किसी मिररलेस जो फुल फ्रेम है या S A P S C camera sensor है, तभी आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं अगर आपके पास एक अच्छा स्क्रीन मॉनिटर है जिसकी रेजोल्यूशन काफ़ी हाई है। अदरवाइज़ इसकी video quality very nice, I like the video quality how it produce. और आपको ये shallow depth of field field भी देता है सिर्फ एक टच बटन के साथ। ये जो टॉप बटन है ना यहाँ पे, ये है रिकॉर्डिंग बटन, और अगर ये ये बटन आप प्रेस कर देंगे तो आपको शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड भी देगा। ऐसे लगेगा कि आप बहुत ही natural shallow depth of field है, नो आर्टिफिशियल नहीं लगती। इसीलिए जब भी मैं travel करता हूँ मैं इस कैमरे को हमेशा अपने साथ रखता हूँ video quality के लिए। आम, एक बात मैं आपको और बता दूं कि अगर आप travel कर रहे हैं आ, मोटर बाइक से और या कार से, अगर आप इसको विंड स्क्रीन पर लगाना चाहते हैं तो ये कैमरा उसके लिए नहीं है, उसके लिए आपको गोप्रो या कोई अदर एक्शन कैम ही लेना होगा। पर otherwise this is the best travel vlogging camera. दोस्तों एक व्लॉगर को क्या चाहिए? अच्छी video quality और अच्छा साउंड। जी हाँ, तो सोनी आपको अच्छी video quality के साथ जो ZV मॉडल में एक अच्छा इंटरनल माइक भी प्रोवाइड कराता है। आ, ये देखिए इसके ऊपर ये एक्सटर्नल माइक है।
और आपको साथ में ये नॉइस कैंसलिंग के लिए डेड केट भी मिलती है। दोस्तों, अगर आप एक्सटर्नल माइक कैरी नहीं करना चाहते travel व्लॉग में तो ये माइक आपको बहुत ही अच्छी वीडियो क्वालिटी के साथ साथ audio क्वालिटी भी प्रोवाइड करेगा। ये थ्री कैप्चूल माइक है, बहुत ही अच्छी। मैंने इसको यूज़ किया है। यूजली मैं इसको विदाउट एक्सटर्नल माइक यूज़ करता हूँ और इसकी जो साउंड होती है बहुत ही अच्छी इफ़ेक्टिव आप रियली नाइस डिजिटल साउंड ये प्रोड्यूस करता है। तो इसका ये कारण है, इसका ये भी एक कारण है कि ये मेरा एक best vlogging camera है इन 2022 में। तो नंबर फोर पे है दोस्तों ऑटो फोकस। इसका ऑटो फोकस बहुत ही ज़बरदस्त है। सोनी का ऑटो फोकस मैं यूँ कहूँ कि अगर मार्केट में बेस्ट है तो I think I am telling truth. अगर मुझे कुछ भी शूट करना है, मेरे को अपने आप को शूट करना है, किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ शूट करना है, तो मुझे कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे बार बार वीडियो को चेक नहीं करना पड़ता क्योंकि मुझे इसके ऑटो फोकस पर हंड्रेड परसेंट यकीन है। इसका ऑटो फोकस बहुत ही अच्छा है। आ, मेरे पास सोनी ए सेवन फोर भी रहा जो कि मैंने बेच दिया। अगर मैं कंपेयर करूं तो दोनों का ऑटो फोकस सेम ही है। So this is the another reason. और आपको ये ऑटो फोकस के साथ साथ गुड background blur भी देता है। और नंबर पाँच पर अगर बात करें तो इसकी है लो लाइट परफॉर्मेंस। इसके अंदर एक इंच का सेंसर दिया गया है जो कि F one point eight very bright to F one point two तक टू पॉइंट एट तक जाता है। इसकी वजह से ये बहुत ही ब्राइट कैमरा है। अगर आपके पास action camera है जैसे कि GoPro, DJI Action 2 या फिर आप मोबाइल से शूट करते हैं सैमसंग या एप्पल, अब तो एप्पल 14 भी आ गया है जो कि एडवर्टाइज़ करते हैं कि उनका लो लाइट परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, लेकिन यकीन मानिए अगर आपके पास ये है तो आ, एक इंच का सेंसर वाला ये ZV-1, इसकी जो लो लाइट परफॉर्मेंस है वो आपके एक्शन कैम या आपके फ़ोन से कहीं ज़्यादा बेहतर है। अगर आप रात में कहीं भी शूट कर रहे हैं तो आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही अच्छी आपको वीडियो क्वालिटी देता है इवन इन लो लाइट। हाँ दोस्तों, इसके और भी बहुत से फीचर हैं, लेकिन ये पांच फीचर जो मैंने आपको बताए हैं, इन्हीं पांच फीचर्स की वजह से ये मेरा बेस्ट कैमरा है, क्योंकि किसी भी व्लॉगर को यही पांच फीचर्स किसी भी कैमरा में चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये कैमरा एक परफेक्ट कैमरा है, नहीं, ये कैमरा परफेक्ट नहीं है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि स्टिल इन 2022 में अभी तक For vlogging, travel vlogging, this is the best camera, specially for me. हो सकता है कि आपकी कोई और चॉइस हो, लेकिन मेरे लिए यही बेस्ट कैमरा है। मैं हमेशा इसको साथ रखता हूँ और मोस्ट जो मेरे व्लॉग्स होते हैं इसी के साथ शूट करता हूँ। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये मेरा video? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब और अपने दोस्तों से भी मेरी video शेयर करना। आ, तब तक के लिए टेक केयर। मैं आपको जल्द ही एक नए travel video के साथ मिलूंगा। Thank you, bye.